मेरे सभी JK media के दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार। और जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और बाद में भी देखेंगे, उन सभी को मेरी तरफ से राम राम। आप सब आशा है कि स्वस्थ हैं और जो लोग इस समय कोरोना से जूझ भी रहे हैं उनसे मेरा एक छोटा सा ये मैसेज है, मेरी अपील है, अपना कॉन्फिडेंस कम मत होने दीजिएगा। अपना जो कॉन्फिडेंस है उसको पूरा रखिएगा, क्योंकि कोरोना से बचने का सबसे बड़ा इलाज यही है कि आप पूरा अपना कॉन्फिडेंस ना गिरने दें, अपना मोराल ना गिरने दें। क्योंकि एक तो आपको टीवी चैनल्स पे बड़ी सारी ऐसी खबरें नज़र आएंगी जो फेक भी होती हैं, इतने लोग मर गए, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, तो उनसे भी थोड़ा सा दूर रहें। और हो सके तो हॉस्पिटल में हमारे जो स्टाफ मेंबर्स हैं वो आपका खूब ख्याल रख रहे हैं, उनके साथ कोशिश करें कि फ्रेंडली रहें, बुक्स पढ़ें, अच्छी अच्छी वेब सीरीज़ देखें, टेलीविज़न मोबाइल के ऊपर ही, अगर आपके पास मोबाइल वहाँ पर अलो करते हैं तो मोबाइल के ऊपर कुछ छोटा मोटा कोई सीरियल देख लें, कोई मूवी देख लें, अपना ध्यान जो है कहीं भटकने ना दें। ये मेरी एक छोटी सी अपील है जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और जो इस समय कोरोना के पॉजिटिव मरीज़ हैं, मैं उनकी जल्द से जल्द ठीक होने की कामना करता हूँ और भगवान के आगे ये फरियाद करता हूँ, ये प्रार्थना करता हूँ कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएं। पहले तो आज मैं आपको बता दूं मैं इस समय कहाँ खड़ा हूँ। ये हमारे Jammu का रेलवे स्टेशन है और आप देखेंगे कितना खूबसूरत हमारा तिरंगा झंडा। सबसे पहले मेरे साथ आप सभी लोग सल्यूट करें तिरंगे झंडे को, क्योंकि ये हमारी शान है, ये हमारे भारत की शान है। सल्यूट करें, कितना खूबसूरत हवा में लहरा रहा है देखिए। और इसका लहराना ही कई लोगों के ऊपर जो है कई लोगों के ऊपर जो है प्रहार होता है। जिस तरह से ये झंडा जो हमारा लहरा रहा है, ये पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़ा प्रहार है कि पाकिस्तान जो साजिशें करता है हमारे देश के खिलाफ, हमारे सोल्जर्स, हमारे जो जवान हैं, इस तिरंगे झंडे के के साथ जो है उनकी साजिशों को नाकाम करते हैं। तो मेरे साथ सबसे पहले तो सभी जय हिंद बोलें और इंडियन आर्मी जिंदाबाद, जम्मू कश्मीर पुलिस जिंदाबाद, सिक्योरिटी फोर्सेस जिंदाबाद, और उसके साथ Comment में तिरंगा झंडा ये ज़रूर लगाना है आपने। आइए अब हम बात करते हैं जिसके ऊपर ये मैं स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ। हालांकि अभी कुछ देर के बाद मैं आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज जितने भी कोरोना के केसेस आए हैं वो तो बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी दूं। जो आ, हमारी हेल्थ वर्कर्स हैं लगातार जो कोरोना की टेस्टिंग कर रहे हैं, आ, उसके अंदर आज Jammu के अलग अलग इलाकों में जो टेस्टिंग हुई उसमें जो रैपिड की टेस्टिंग हुई है दो हज़ार पचास के करीब हुई है आज रैपिड टेस्टिंग, जिसमें से एक सौ अट्ठावन जो है पॉजिटिव आए हैं। ये आज जो सैंपल्स लिए गए हैं, माफ़ कीजिएगा, जो टोटल सैंपल्स लिए गए हैं वो है दो हज़ार दो सौ पचास। उसमें से रैपिड टेस्ट जिनके हुए उनके पॉजिटिव आए हैं सिर्फ एक सौ अट्ठावन, और जो R R T P C R test लिए गए उनके आए हैं एक सौ इकतालीस। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है जो मैं आपको दे रहा हूँ। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं, जो एरिया वाइज आज लोकेशंस पे अलग अलग लोकेशंस पे जाके टेस्टिंग हुई है, उसमें जो सुपर बाज़ार इलाका है, सुपर बाज़ार में से एक सौ तिरेपन सैंपल्स लिए गए, उसमें से सिर्फ चार पॉजिटिव आए। रघुनाथ बाज़ार रघुनाथ बाज़ार में से एक सौ नौ सैंपल्स लिए गए और सिर्फ सात वहाँ पर पॉजिटिव आए। इसके अलावा जो पुलिस नाका पलोड़ा का है वहाँ पर एक सौ बीस सैंपल लिए गए, सिर्फ छः पॉजिटिव आए। जीवल चौक एक सौ छब्बीस सैंपल लिए गए वहाँ पे, एक सौ छब्बीस सैंपल, उसमें सिर्फ दो पॉजिटिव आए। पुंछ हाउस और विकास लेन तालाब तिल्लो में एक सौ दस सैंपल लिए गए, उसमें भी सिर्फ दो पॉजिटिव आए। बस स्टैंड का जो एग्जिट पॉइंट है बीसी रोड पर, वहां पर सिर्फ अस्सी सैंपल लिए गए, उसमें से कोई पॉजिटिव नहीं आया, भगवान का लाख लाख शुक्र है। कनाल रोड और जेके बैंक गोल गुजराल, इस यहां पर जो सैंपलिंग हुई वो टोटल सैंपलिंग थी एक सौ छत्तीस, उसमें से सिर्फ पांच पॉजिटिव आए। पांच तीर्थी नाके में अड़तालीस सैंपल लिए गए, कोई पॉजिटिव नहीं आया। बस स्टैंड प्लेटफॉर्म जो है वहां पर अठासी सैंपल लिए, कोई पॉजिटिव नहीं आया। नानक नगर में सत्तानवे सैंपल्स लिए गए, एक पॉजिटिव आया। सतवारी चौक में एक सौ इक्कीस सैंपल लिए गए, तीन पॉजिटिव आए। जे एंड के इम्पा और जो सिदड़ा का जेके स्पेशल ट्रिब्यूनल है वहां पर एक सौ बासठ सैंपल्स लिए, पांच पॉजिटिव आए। महेशपुरा चौक में सड़सठ सैंपल लिए गए, सिर्फ ग्यारह पॉजिटिव आए। B C road near V Mart एक सौ छह सैंपल लिए, सिर्फ तीन रैपिड के पॉजिटिव आए और आरटीपीसीआर पंद्रह आए। परेड चौक में बयालीस सैंपल्स लिए गए, छह पॉजिटिव आए, वो भी रैपिड के। डीसी ऑफिस में पचास सैंपल लिए गए, दो पॉजिटिव आए। डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर तालाब तिल्लो में एक सौ इक्कीस सैंपल लिए गए और उसमें से कोई पॉजिटिव नहीं आया, भगवान का लाख लाख शुक्र है। दोमाना पांचतीर्थी में छत्तीस सैंपल लिए गए, छत्तीस सैंपल्स वहां पे लिए गए, उसमें से ग्यारह रैपिड के पॉजिटिव आए और कुछ पहले सैंपल लिए गए थे उनका आरटीपीसीआर का जो रिजल्ट आया उसमें सत्तावन पॉजिटिव थे, ये पहले लिया हुआ था। उसके बाद जो फिक्स साइट्स हैं जहां पर लगातार सैंपलिंग हो रही है, उसमें यूएचसी त्रिकुटा नगर में अड़सठ सैंपल लिए, सत्रह पॉजिटिव आए। यूपीएचसी तालाब तिल्लो में पचपन सैंपल लिए गए, सोलह पॉजिटिव आए। राजीव गांधी हॉस्पिटल में एक सौ चौंतीस सैंपल लिए गए, बाईस पॉजिटिव आए।
U P H C Rupnagar में पच्चीस सैंपल लिए गए, दस पॉजिटिव आए हैं। जम्बूलोचन हॉल बानवे सैंपल लिए गए, ग्यारह पॉजिटिव आए हैं। मोबाइल वैन जो सैंपलिंग की होती है वो भी तीन अलग अलग जगह पर उसकी सैंपलिंग हुई है, जिसके अंदर एक में उनतीस सैंपल लिए गए, नौ उसमें पॉजिटिव आए और दूसरे में छिहत्तर लिए गए सैंपल्स, उसमें पाँच पॉजिटिव आए। और जो तीसरी वैन थी उसमें पहले से कुछ सैंपल्स लिए गए थे, उसमें से सत्रह R T P C R के पॉजिटिव आए। ये आज की डिटेल है, जिस डिटेल के मुताबिक मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार दो सौ पचास के करीब लगभग सैंपल्स लिए गए जम्मू की अलग अलग लोकेशन से, जो मैंने आपको नाम बताए, उनमें से एक सौ अट्ठावन रैपिड के पॉजिटिव आए हैं और कुछ पुरानी सैंपलिंग भी थी उसमें एक सौ चौवालीस, एक सौ इकतालीस R T P C R के पॉजिटिव आए हैं। ये जानकारी है जो बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, जो एरिया वाइज हमारी हेल्थ वर्कर्स काम कर रहे हैं। मैं चाहूँगा कि ये इन्फॉर्मेशन आप ज़रूर Share करें और लोगों तक ज़रूर पहुँचे कि इस बारे में क्या जानकारी है, लोगों तक पहुँचनी चाहिए। दूसरा, जो लोग बार बार पूछ रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट की स्ट्राइक का क्या हुआ, तो भाई ट्रांसपोर्टर्स का जो स्ट्राइक है वो एक इनडेफिनेट स्ट्राइक उन्होंने कॉल की हुई है। मैं एक बार आपको पूरी जानकारी दे दूं। उसमें उन्होंने ये कहा है जब तक उनका किराया नहीं बढ़ता वो गाड़ियां नहीं चलाएंगे, तो गाड़ियां खड़ी रहेंगी जब तक किराया नहीं नहीं बढ़ता। तो अभी तक तो किराया बढ़ा नहीं है, तो गाड़ियां खड़ी हैं, अभी ट्रांसपोर्ट की कोई गाड़ी नहीं चल रही है। सो पब्लिक ट्रांसपोर्ट कल भी नहीं चलेगा, अभी उनकी इनडेफिनेट स्ट्राइक जो है कंटिन्यू है। उसके अंदर कोई अपडेट आएगा तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। इसलिए सिर्फ ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद है, प्राइवेट गाड़ियां बंद नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो बड़े सारे लोग फ़ोन कर रहे हैं लगातार, वीकेंड लॉकडाउन। कोई किस्म का वीकेंड लॉकडाउन नहीं है, ये सिर्फ ट्रेडर्स ने वीकेंड लॉकडाउन की घोषणा की है, जिसके अंदर वेयर हाउस के व्यापारी जो दुकानदार हैं, नेहरू मार्केट के व्यापारी दुकानदार, तीसरा कनक मंडी, कनक मंडी के जो दुकानदार हैं वो अपनी दुकानें बंद रखेंगे। एक बार फिर से सुन लीजिए, शनिवार और रविवार वेयर हाउस बंद रहेगा, शनिवार और रविवार कनक मंडी बंद रहेगी, शनिवार और रविवार नेहरू मार्केट बंद रहेगी। ये वीकेंड लॉकडाउन इन व्यापारियों ने सिर्फ अनाउंस किया है, बाकी लोगों के लिए कोई लॉकडाउन नहीं है। आप अपना काम जिस तरह से करते हैं करते रहें, लेकिन ज़रूरी काम है तभी बाहर निकले।